नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M.S SSC NOTES में। तो दोस्तों हाजिर आप सामने एक और लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट लेके, जो कि है आपकी अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती से रिलेटेड। दोस्तों इसमें जो एक सबसे बड़ी अपडेट ये सामने आई है, आपकी अड़सठ हज़ार पाँच सौ भर्ती के क्रम में चयन एवं नियुक्ति के संबंध में एक आधिकारिक विज्ञप्ति जारी हुई है, जिसमें कि आपको ये बताया गया है किस प्रकार से आपकी चयन प्रक्रिया होगी, क्या आपका काउंसलिंग के टाइम में लगेगा, कितनी फीस लगेगी। चलिए पूरी न्यूज़ के बारे में जान लेते हैं। और दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको बता दें, आपकी जो नियुक्ति पत्र है वो पाँच सितंबर को ही मिलेगा। तो दोस्तों ये रहा आपकी स्क्रीन पर ये आधिकारिक विज्ञप्ति। तो चलिए जान लेते हैं कि इस विज्ञप्ति में क्या दिया है। तो देखिए, शासनादेश संख्या one two six seven six nine five two thousand eighteen दिनांक अट्ठारह आठ दो हज़ार अठारह के अनुक्रम में उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों की भर्ती के लिए आयोजित सहायक अध्यापक लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन अभ्यर्थी हेतु, यानी कि जिन्होंने बीटीसी द्विवर्षीय बीटीसी उर्दू से हो या विशिष्ट बीटीसी हो, भारतीय पुनर्वास परिषद द्वारा अनुमोदित विशेष शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा, यानी कि आपका जो यहाँ से यहाँ तक दिया है पूरा ये बताया है किस प्रकार से आपके पास डिग्री जो भी हो, ठीक है। ये देखिए यहाँ से पूरा यहाँ तक आपको डिग्री के बारे में बताया गया, आपके पास कौन कौन सी डिग्री होनी चाहिए। अब इसमें ये दिया है कक्षा एक से पाँच हेतु आयोजित प्राथमिक स्तर का अध्यापक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण किया है, तो उनसे जो है जनपदवार निर्धारित पदों की संख्या जो कि घट बढ़ सकती है, ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। यानी कि कुल मिला के बात ये आती है कि जो अभ्यर्थी इसमें पास हो चुके हैं अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में, यानी इनकी जो संख्या है इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन है, उनसे जो है ऑनलाइन आवेदन पत्र लिए जाएँगे। अब ये बात करते हैं इसमें क्या-क्या लिया जाएगा। तो देखिए दोस्तों, आवेदन ई आ, जो है आपका ई आवेदन पत्र का प्रारूप रहेगा। आवश्यक दिशा निर्देश एवं जनपदवार रिक्तियों का विवरण website U P basic eduboard dot G O V dot in पर उपलब्ध है। और ये दिनांक 21 तारीख से दोपहर में स्टार्ट हो जाएगा, यानी 12 बजे से आपकी जो है आवेदन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और दिनांक 28 आज तक 8 मतलब कि 28 अगस्त को शाम को 5 बजे तक ही सिर्फ उपलब्ध रहेगा। उसके बाद इस पे आप आवेदन नहीं कर पाएंगे। अभ्यर्थी द्वारा दिनांक 21 आठ 2018 के अपराह्न यानी दोपहर 12 बजे से दिनांक 28 आठ के सायं 5 बजे तक वेबसाइट तक आप आवेदन भर सकते हैं। बात ये करते हैं कि आपका इसमें लगेगा क्या क्या। तो दोस्तों अभ्यर्थियों को नियुक्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन हेतु अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों की भर्ती हेतु आयोजित लिखित परीक्षा में निर्गत किए गए अनुक्रमांक, जन्मतिथि, मोबाइल संख्या, यानी आपने जो अड़सठ हज़ार में जो मोबाइल नंबर दिया था, जो जन्मतिथि थी, जो अनुक्रमांक था, वही आपको इस वेबसाइट पर भरना पड़ेगा। जिसके उपरांत अभ्यर्थी के उक्त मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड, जिसे भरने पर ही वह आवेदन पत्र में वांछित प्रविष्टियों को पूर्ण कर सकेगा। यानी कि आपको जो भी संशोधन करना है यो या जो भी आपको फॉर्म में करेक्शन करना है और आपने जो भी अड़सठ हज़ार में आवेदन करते समय जो भी आपने मोबाइल दिया था उस पर एक ओटीपी आएगा, उसी के माध्यम से आप इसमें प्रविष्टियों को चेंज कर सकते हैं। विशेष रूप से यह भी बताया गया है कि सहायक अध्यापक पद पर नियुक्ति हेतु अभ्यर्थी को लिखित परीक्षा में भरे गए आवेदन पत्र की प्रविष्टियाँ प्रदर्शित हो जाएँगी, जिसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जा सकेगा। और इस आदेश में अतिरिक्त अन्य वांछित प्रविष्टियों को अभ्यर्थी द्वारा भरते हुए आवेदन पत्र को पूर्ण करना होगा। एक बार आवेदन पत्र पूर्ण करने के पश्चात उसमें किसी प्रकार का संशोधन नहीं किया जाएगा। इस बात को आपको अंडरलाइन कर लेना है कि यदि आपने फॉर्म एक बार पूरा फिल कर लिया, कंप्लीट कर लिया, तो अब आप उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे साफ-साफ विज्ञापन में दे दिया है। तो इसलिए आपको पूरा जो भी फॉर्म भरना है एकदम स्पष्ट, एकदम सही सही भरना है, जिससे आपसे गलती ना हो, क्योंकि इससे आपकी नियुक्ति का जो है संबंध जुड़ा है। यदि आपने एक भी गलती की तो आप नियुक्ति से चूक जाएँगे। और इसमें एक ऑनलाइन आवेदन पत्र भरा जाएगा, जिसमें कि यह प्रदेश के इच्छित जनपदों हेतु वरीयता क्रम का निर्धारण कर सकेगा तथा वह अपने गुणांक एवं भारांक एवं वरीयता एवं जनपद हेतु निर्धारित रिक्तियों के अनुरूप आवंटित जनपद की काउंसलिंग हेतु प्रतिभाग कर सकेगा। यानी आपका जितना भी गुणांक बनेगा, जो भी भारांक रहेगा और ऑनलाइन आवेदन के हिसाब से जो भी आपको काउंसलिंग कराई जाएगी, तो जहां भी आप अर्ह माने जाएंगे वहां पे आपको कॉलेज अलॉटमेंट कर दिया जाएगा, वहां की आपको नियुक्ति प्रदान की जाएगी। और अभ्यर्थी को नियुक्ति हेतु आयोजित काउंसलिंग में अपने समस्त शैक्षिक अभिलेख, अन्य मूल अभिलेख, उनकी दो सेट एवं स्वप्रमाणित छाया प्रति, चार पासपोर्ट साइज फोटो तथा सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद इलाहाबाद के पद नाम से निर्धारित आवेदन शुल्क सामान्य ओबीसी हेतु पाँच सौ रुपये, अनुसूचित जाति जनजाति हेतु दो सौ रुपये और विकलांगों के लिए निःशुल्क है। इसका बैंक ड्राफ्ट बनवा के आपको प्रतिभाग करना होगा। नियुक्त होने वाले अध्यापक अध्यापिकाओं का अंतर्जातीय स्थानांतरण नहीं किया जा सकता है, यानी आपको जहां भी एक बार नियुक्ति मिल जाएगी फिर आप वहां पे अपना ट्रांसफ़र या स्थानांतरण नहीं करा सकते हैं। और परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों के लिए नियुक्ति में आपका ये सारा प्रोसेस है। तो ये थी दोस्तों एक छोटी सी न्यूज़ अपडेट। बाकी जो भी आपको समस्या हो हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे एक और न्यूज़ के साथ, जो भी अगली अपडेट आती है हम आपको अपडेट करते रहेंगे। इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, जिससे आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।